हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल Magnet Brains पे, एक ऐसा यूट्यूब प्लेटफॉर्म जो कि आपके लिए लेकर आता है क्वालिटी कंटेंट, वो भी बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। तो रिसेंटली दोस्तों एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज़ हुई है, एक बहुत ही क्या बोल सकते हो आप, बहुत अच्छी चीज़ भी हुई है, एक बहुत अच्छी क्वेरी आई है हम लोगों के सामने, वेरियस टीचर्स के सामने। मेरे पास भी बहुत कमेंट्स आए, कुछ लोगों के और बाकी टीचर्स के पास भी कमेंट्स आए कि सर आप लोग जो आपका कंटेंट है उसका सोर्स क्या है, आप लोग कैसे अपने एमसीक्यूज फॉर्म करते हैं, या हमको एमसीक्यूज कहाँ मिल सकते हैं अपार्ट फ्रॉम यूट्यूब, इसका क्या पीडीएफ मिल सकता है, फिजिकल कॉपी मिल सकती है, ये सब चीज़ें जो है ये सब का कमेंट्स आते हैं और हमने दिमाग चलाई करना यार बच्चों को प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम का सोल्यूशन तो निकालना पड़ेगा। तो Magnet Brains आपके लिए लेकर आए हैं फिजिकल बुक्स और साथ साथ ई कंटेंट। जी हाँ, आप क्या कर सकते हो, इन्हीं resources पे you can get your hands on. आप हमारा ई कंटेंट ले सकते हैं जो कि बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव रहेगा, इसमें एमसीक्यूज रहेंगे, पीवाईक्यूज रहेंगे, अलग अलग कोर्सेज बुक्स रहेंगी और साथ साथ आपके लिए रीडिंग मटेरियल तो है ही है। या फिर अगर आप ई कंटेंट पर नहीं जाना चाहते तो we are also launching our physical books. जी हाँ, हम हमारी फिजिकल बुक्स लेकर आ रहे हैं जो कि आपके घर पर डिलीवर होंगी। अगर आप चाहते हैं, if you want to get your hands on this resource, link में दिए डिस्क्रिप्शन के फॉर्म को जरूर भरें and our team will definitely get back to you. इस वीडियो की बात करने जा रहे हैं हम, चालू कर रहे हैं पहला चैप्टर geography का। जी हाँ, class 8 पहला चैप्टर geography का, क्या resources. Again again different different types of हम क्या देखेंगे यहाँ पे, जो क्वेश्चन पैटर्न जो आजकल बन रहा है वो देखेंगे। Geography के साथ एक बहुत ही डिफरेंट चीज है या बहुत आप कह सकते हो यूनिक चीज है। Geography सब्जेक्ट जो है ये थोड़ा बहुत साइंस से रिलेटेड है, राइट। तो जैसे हमने जो इकोनॉमिक्स और सॉरी सिविक्स और जब हमने हिस्ट्री की बात करी थी तो हमने वहां पे थोड़ा बहुत मॉडिफाई करा था, थोड़ा बहुत जो रॉ मटेरियल था या फिर जो रॉ फॉर्म ऑफ आंसर था उसको अब थोड़ा बहुत मॉडिफाई करा था, उसमें कुछ चीजें ऐड करी थी और उसकी फॉर्मेटिंग करी थी। बट जब हम बात करते हैं geography के बारे में, since it's a scientific subject, ये साइंस से रिलेटेड होता है, इसमें जियो फिजिक्स इन्वॉल्व होता है, जियो मॉर्फोलॉजी इन्वॉल्व होती है, तो इसलिए क्या होता है यहाँ पे भी अगेन हमको क्या करना पड़ेगा, डेफिनेट और स्पेसिफिक आंसर्स ही लिखने पड़ेंगे, ज़्यादा मॉडिफिकेशंस हम नहीं कर सकते। ठीक है, क्योंकि सोशल साइंस का सब्जेक्ट है तो सब मॉडिफिकेशन ऑल्टरेशन यहाँ पे पॉसिबल है, बट मैक्सिमम चीज़ों में जब हम बात करते हैं, जब आप बात आ जाती है साइंटिफिक चीज़ों के बारे में, तो हम वहाँ मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते क्योंकि वो एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, एक यूनिवर्सल फैक्ट है, उसको आप बदल बिल्कुल नहीं सकते। ठीक है, तो इसी के साथ, इसी थॉट के साथ चालू करते हैं हम एमसीक्यू का पार्ट। जी हाँ, chapter 1 resources class 8 geography में एमसीक्यूज देखते हैं, कितने टाइप के जो एक्स्ट्रा एमसीक्यूज है वो आपके लिए आ सकते हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है, what makes an object और सब्सटेंस अ रिसोर्स। आपके सामने ऑप्शन है यूटिलिटी, वैल्यू और यूजेबिलिटी। तो ये तीनों जरूरी है। क्या है ये तीनों जरूरी है, ठीक है। बट यहां पे देखो, बात करते हैं वैल्यू के बारे में, तो वैल्यू क्या होती है, डिफरेंट टाइप की हो सकती है भाई, इकोनॉमिक भी हो सकती है, सोशल भी हो सकती है, राइट। तो ऐसे वैल्यू का जो है बात कर सकते तो वैल्यू डिफरेंट टाइप की हो सकती है, इसीलिए इस पर्टिकुलर आंसर में हम वैल्यू को काउंट नहीं करेंगे क्योंकि स्पेसिफाइड नहीं है। यहाँ अगर इकोनॉमिक वैल्यू आ जाता है तो जरूर all of the above answer हो सकता है, बट क्योंकि हमको पता है कि उसकी यूटिलिटी होनी चाहिए किसी एक पर्टिकुलर सब्सटेंस की, दैट मीन उसका यूज होना चाहिए, वो यूजफुलनेस होनी चाहिए उसमें और उसकी यूजेबिलिटी, ठीक है। तो आंसर क्या जाएगा, both A and C. Answer क्या जाएगा आपके सामने, both A and C. Next बात करते हैं the exclusive right over any idea और इन्वेंशन इज कॉल्ड, ठीक है। मतलब किसी एक पर्टिकुलर आइडिया या इन्वेंशन को यूज करने का एक्सक्लूसिव राइट किसी एक पर्टिकुलर पर्सन या कंपनी के पास होता है तो उसको क्या कहा जाता है? Invention, technology, patent, stock of resource. देखो इन्वेंशन की बात करें तो वो तो खोज हो गई, ठीक है, या डिस्कवरी हो गई, ठीक है। टेक्नोलॉजी की बात करें तो टेक्नोलॉजी क्या एक कॉमन टर्म है जो कि सब चीजों के लिए यूज करा जाता है। Stack of stock of resources की बात करें तो ये हमारी क्या होती है, पोटेंशियल resources होती है। पेटेंट की जब हम बात करते हैं तो पेटेंट क्या होता है, एक ऐसा पर्टिकुलर फॉर्म होता है या एक ऐसे पर्टिकुलर सर्टिफिकेशन होता है जो कि आपको आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के लिए मिलता है। दैट मीन्स आपने जो भी चीज़ क्या करी है, इन्वेंट करी है, डिस्कवर करी है, उसको आप रजिस्टर करा लेंगे, अपने नाम पे पेटेंट करा लेंगे कि भाई ये चीज़ जो है ये मैंने बनाई है, किसी और ने नहीं बनाई और किसी और पे ये यूज नहीं हो सकती है, कोई और इसको मेरी परमिशन के बिना यूज नहीं कर सकता। आंसर क्या हो जाएगा इसका, C patent. The basis of classification of resources are origin, level of development and use, stock and distribution. तो यहाँ पे जब हम बात करते हैं तो ये इन तीनों के बेसिस पे क्या कर सकते हैं, हम किसी एक रिसोर्स को क्लासिफाई कर सकते हैं। ओरिजिन के बारे में बात करें तो बायोटिक एबायोटिक हो जाएगी, डेवलपमेंट और यूज के बारे में बात करेंगे तो डेवलप्ड resources, पोटेंशियल resources आ जाएगी, अगेन स्टॉक और डिस्ट्रीब्यूशन के में रिजर्व आ जाएगी और करंट आ जाएगी। तो आंसर क्या जाएगा इसका, all of these, D, option number D, all of these. The value associated with resources, अब ये क्वेश्चन आया आपके सामने, तो वैल्यू जो एसोसिएट होती है रिसोर्स के साथ वो कौन सी वैल्यू होती है, ethnical value, legal value, aesthetic value या इकोनॉमिक वैल्यू। तो आप सभी को पता है क्या होनी चाहिए, उसकी कुछ इकोनॉमिक वैल्यू होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, इकोनॉमिक वैल्यू होनी चाहिए। अगर एक पर्टिकुलर रिसोर्स इकोनॉमिकली फीसेबल नहीं है तो जाहिर सी बात है उसको निकालने का या उसको एक्सट्रैक्ट करने का कोई सेंस नहीं बनता। The resource whose quantities are not known are called, ठीक है, रिसोर्स जिसकी क्वांटिटी हमको नहीं पता कि भाई कितनी क्वांटिटी में ये नीचे दबा हुआ है या कितनी क्वांटिटी में पूरी पृथ्वी पे बचा हुआ है, तो उसको क्या बोला जाता है, potential resource, actual resource, stock या ऑल ऑफ दीज। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, पोटेंशियल रिसोर्स। एक ऐसा पर्टिकुलर रिसोर्स जो अभी तक जमीन में गड़ा हुआ है, उसकी कोई ज्यादा यूजेबिलिटी नहीं है या आप कह लो कि उसकी इकोनॉमिक फीसेबिलिटी नहीं है, ठीक है, और उसकी क्वांटिटी हमको नहीं पता कि भाई साहब ये कितना है, उसको क्या बोल देंगे हम, एक potential resource.
Resource drawn from nature and used without much modification are called. एक ऐसा पर्टिकुलर रिसोर्स जो कि नेचर से ड्रॉन हो रहा है और without any such modification are called, ऐसे क्या होंगे resources? ठीक है, देखो अब मच मॉडिफिकेशन की बात आ जाती है, मॉडिफिकेशन की बात आ जाती है, तो ऑप्शन देख लो सबसे पहले तो ह्यूमन मेड रिसोर्स, ठीक है, कल्चरल रिसोर्स, नेचुरल रिसोर्स या ऑल ऑफ these. तो आंसर क्या आ जाएगा आपका इसका? सी, नेचुरल रिसोर्स, क्योंकि क्या हो रहा है कि without any kind of modification या मिनिमम मॉडिफिकेशन, अगर ज्यादा मच, मच की जगह विदाउट मच की जगह मॉडिफिकेशन आ जाता तो क्या हो जाता है? ह्यूमन मेड रिसोर्स। क्यों? क्योंकि उसमें ऑल्टरेशन हो रहा है, ठीक है। एक ऐसा पर्टिकुलर रिसोर्स जो नेचर से ड्रॉन हो रहा है, ज्यादा बिना किसी यूज ऑल्टरेशन के यूज हो रहा है, तो वो क्या हो जाएगा आपका? Natural resource. The types of resource on the basis of origin. Origin के बेसिस पे हम कितने टाइप्स में resources को डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। चलो, एक्चुअल एंड पोटेंशियल तो किसके बेसिस पे आ जाता है? आपके क्वांटिटी के। रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल बेसिस पे किस पे आ जाता है? आपके रिन्यूएबिलिटी के बेसिस पे आ जाता है, ठीक है। यूबिकियस और लोकलाइज की बात में बात आ जाती है तो किसमें? लोकेशन के उस पर। तो बायोटिक और एबायोटिक क्या हो जाएगा आपका? इसका आंसर हो जाएगा, या तो उसका जीवों से उत्पन्न हुआ होगा या ऐसे किसी से होगा जो जीवित नहीं है। आंसर क्या जाएगा इसका? D, biotic and abiotic. Using resource carefully and giving them time to renewed is called resource balancing, resource conservation, resource depletion या डिवैल्यूएशन। देखो डिप्लीशन तो नहीं होगा, क्यों? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, टाइम दे रहे हैं उसको रिन्यू करने के लिए, राइट। तो वो क्या होगा, डिप्लीशन तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। बैलेंसिंग की बात करते हैं तो बैलेंसिंग में क्या होता है कि हम ऑल्टरनेट को साथ में लेके चलते हैं, ठीक है भाई। जैसे फॉर एग्जांपल एक पर्टिकुलर एनर्जी रिसोर्स ले लो, तो उसमें हम कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल दोनों चीजों को क्या कर रहे हैं, समान तरीके से यूज कर रहे हैं, या इवन बेसिकली हम लोग नॉन कन्वेंशनल को बढ़ावा दे रहे हैं, तो वो क्या हो जाएगा, रिसोर्स बैलेंसिंग। आंसर क्या आ जाएगा इसका, रिजर्व रिसोर्स कंजर्वेशन। एक ऐसा पर्टिकुलर मेथड जिससे हम resources को केयरफुली यूज कर रहे हैं और उसको टाइम दे रहे हैं रिन्यू होने के लिए। आंसर क्या जाएगा इसका, B, resource conservation. These resources are inorganic in nature and constitute rocks, mineral, soils etcetera. Inorganic, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिस किसकी बात हो गई है भाई, ऐसे पर्टिकुलर रिसोर्स जो कि इनऑर्गेनिक है, मतलब किसी जीव से नहीं बने हैं, ये जीवित व्यक्ति या जीवित आप कह सकते हो लाइफ फॉर्म से नहीं बने हैं, तो ये क्या हो जाएंगे, एबायोटिक। क्या हो जाएंगे ये, abiotic resource. It signifies development of human beings, that is the development of quality and capacity of people state. तो ये क्या है, तो बेसिकली जब हम बात करते हैं ह्यूमन बींग्स के बारे में, तो हम क्या बोल देते हैं, ये ह्यूमन रिसोर्स, ठीक है। अब देखो ये क्या बोला है, developing the quality and capacity, तो ये क्या हो जाता है आपका human resource, human capital formation, ठीक है। बट इस क्वेश्चन की बात करें, आंसर क्या होगा आपका इसका, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, ठीक है। ह्यूमन रिसोर्स की जब बात कर जाते हैं तो वो सिर्फ ह्यूमन और ह्यूमन की कैपेसिटी की बात आती है, बट यहाँ पे क्या बोल रहा है, डेवलपिंग द क्वालिटी, क्या बोल रहा है, डेवलपिंग द क्वालिटी बोल रहा है, तो वो रिसोर्स डेवलपमेंट की बात आ जाती है। डेवलपमेंट कैसे होगा, तो डेवलपमेंट तीन तरीके से होगा, स्किल, हेल्थ और एजुकेशन। जब हम तीनों में क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, तब जाके क्या होता है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट हो पाता है। This term signifies balancing the needs to use resources and also conserving them for future uses. देखो बैलेंसिंग द नीड, ठीक है, एंड कंजर्विंग, ये तो आगे किसमें, रिसोर्स कंजर्वेशन में आ गया। यहाँ पे एक नया टर्म जनरेट आपके जुड़ गया है, फ्यूचर जनरेशन। तो जब फ्यूचर जनरेशन की जब हम बात आ जाती है तो देखो यहाँ पे डेवलपमेंट और डिवैल्यूएशन तो कट गया, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट और human resource development. Human resource में क्या आ गया, ह्यूमन आ गया, बट यहाँ पे तो कहीं ह्यूमन है ही नहीं, तो काट दो, आंसर क्या जाएगा इसका बी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। आंसर क्या आ जाएगा, sustainable development. Sunlight is which type of resource? Exhaustible, inexhaustible, both A and B and none of these. तो सनलाइट कैसी हो गई, इनएग्जॉस्टेबल हो गई, ठीक है, क्या हो गई आपकी, इनएग्जॉस्टेबल हो गई, ठीक है। देखो जाहिर सी बात है, एक टाइम पे तो सूरज टूटेगा, वो क्या होगा आपका एक ब्लैक होल में कन्वर्ट हो ही जाएगा, बट वो टाइम अभी बहुत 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 ज्यादा दूर है, मतलब हम इमेजिन भी नहीं कर सकते कि इतनी लाइफ टाइम आ जाएगी कि उतने दूर है, राइट। इसलिए हम ये बोल रहे हैं कि सनलाइट एज ऑफ नाउ क्या है, एक इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्स है। तो ये थे आपके कुछ डिफरेंट टाइप्स ऑफ एमसीक्यूज जो कि हमने निकाले थे आपके बुक में से, चैप्टर में से। और तो और हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं पूरे किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के एक्सटेंसिव कोर्सेज। जी हाँ, Magnet Brains आपकी आप ही के लिए लेकर आता है quality content on kindergarten to class twelfth, specially cbse और उसके सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स, जैसे कि नीट हो गया, जेई हो गया, ये सब कोर्सेज आपको कहाँ मिलेंगे, Magnet Brains में मिलेंगे और हंड्रेड परसेंट फ्री मिलेंगे। आप हमारे वीडियोस देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, आप लॉग इन कर सकते हैं हमारी वेबसाइट जो कि है magnetbrains डॉट कॉम, या आप हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इन वेरियस प्लेटफॉर्म्स पर हमारे वीडियोस देखते हैं तो आपसे किसी भी टाइप का कूपन कोड नहीं मांगा जाएगा। टोटल हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन आप ही के लिए Magnet Brains डेडिकेटेडली प्रेजेंट करता है। बात करते हैं हमारे resources की, तो आज आप भी क्या कर सकते हैं, हमारे ये resources, हमारा जो कंटेंट है वो ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए फॉर्म को जरूर भरें and our team will definitely get back to you on our e books and physical content. हमारे डेली अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे सोशल मीडिया हैंगआउट्स पे जो कि हैं Instagram, Facebook, Telegram and Twitter. And thank you so much for watching this video.